राधे राधे, जय Shri Krishna। Welcome back to my YouTube channel preeti maheshwari और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। और आज की वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत जो है ये देखिए 3D flower की आज की वीडियो जो है मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। बहुत ही प्यारा जो है flower लगता है और आप इसको किसी भी साइज़ में बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। मैंने वीडियो में डिटेल में बताया है कि स्मॉल साइज़ में कैसे बनाना है या कितनी पत्तियों का बनाना है और बड़े साइज़ में आपको कैसे बनाना है। तो अब जो है हम आज की वीडियो में इस तरह से देखिए खूबसूरत सी किसी भी कलर में आप बनाएंगे बहुत ही प्यारे लगने वाले हैं और आप इनको अपनी पसंद के हिसाब से जो है कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं एज अ decoration, dress के अंदर bhandhanwar बनाने में तो बहुत ही प्यारा लगने वाला है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियोज़ और डिज़ाइन जो है कैसे लगते हैं। जिस जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ और डिज़ाइन देखने के लिए। तो चलिए जल्दी से देखते हैं कि हमें इस 3D flower को जो है कैसे बनाकर कंप्लीट करना है। तो अब जो है हम इस flower को बनाकर कंप्लीट करेंगे। बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत ये flower है और ये एक 3D look देगा जिसकी वजह से ये और भी खूबसूरत लगेगा। ये जो हमने आउटलाइन करी है इसके ऊपर, इसकी वजह से ये बहुत ही प्यारा लगता है और आप इसको जो है किसी भी साइज़ में बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने 6 पत्तियों का ये flower बनाया है और आप चाहें तो इसको 8 पत्तियों का, 10 पत्तियों का या फिर 5 पत्तियों का भी स्मॉल साइज़ में बनाना है तो आप स्मॉल साइज़ में भी 5 पत्तियों का बनाकर इसको बहुत ही आसानी से जो है कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो देखिए हम अपने धागे को इस तरह से कनेक्ट करेंगे सिंपल, और यहाँ पर 1 2 3 4 5 इस तरह से 5 की चेन लेंगे और 5 की चेन लेने के बाद जो हमारी फर्स्ट चेन है, देखिए फर्स्ट चेन है, वहाँ पर से धागे को इस तरह से निकालेंगे, स्लिम स्टिच से कनेक्ट करेंगे तो ये हमारा एक होल बनकर कंप्लीट होगा जिसके अंदर हम इस flower को बनाना शुरू करेंगे। 1 2 3, 3 की चेन लेंगे और 3 की चेन लेने के बाद धागा लेंगे और इस होल के अंदर से धागे को निकालते हुए डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक तो हमने 3 की चेन ली थी, एक हमने बनाई, ये हो गए 2। यहाँ पर इसी तरह से डबल क्रोशिया जो है मैं 12 बार बनाऊंगी क्योंकि यहाँ पर जो है हमारी एक पत्ती को बनाने के लिए जो है 2 चेन यूज़ होती हैं। तो जितना भी बड़ा आपको flower बनाना है, मान लीजिए आपको जो है 10 पत्तियों का बनाना है तो आपको 20 बार डबल क्रोशिया बनाना होगा। 6 पत्तियों के लिए जो है यहाँ पर मैं 12 बार बनाऊंगी। 8 पत्तियों के अगर आपको बनाना है तो वहाँ पर आपको 16 बार इस तरह से जो है डबल क्रोशिया बनाना होगा। 5 पत्तियों के लिए आपको जो है 10 बार डबल क्रोशिया बनाना होगा। तो फर्स्ट राउंड जो है आपको इसी तरह से बनाना है। और देखिए डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक ही चेन लेंगे और एक ही चेन लेने के बाद फिर होल में से धागे को निकालेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक ही चेन लेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। यानी डबल क्रोशिया बनाने के बाद हर बार आपको एक ही चेन लेनी है और जितना बड़ा आपको flower बनाना है, जैसे मैंने आपको बताया कि 2 चेन हमारी एक पत्ती को बनाने के लिए यूज़ होगी, तो जितना भी आपको बनाना है उतनी जो है ये चेन बनाकर इसको कंप्लीट करें। तो यहाँ पर देखिए 12 बार हमने इस तरह से डबल क्रोशिया बना लिया है, एक ही चेन ले ली है और एक ही चेन लेने के लास्ट में जो हमने फर्स्ट देखिए ये चेन बनाई थी वहाँ सेंटर में से धागे को निकालेंगे, स्लिम स्टिच से कनेक्ट करेंगे। 1 2 3, 3 की चेन लेंगे और 3 की चेन लेने के बाद यहाँ होल के अंदर से जो है हम 3 बार धागे को निकालेंगे, 1 2 3। जैसा मैंने कहा कि 2 चेन आपको यूज़ होंगी एक पत्ती को बनाने के लिए, तो एक चेन के अंदर जो हमने 3 बार निकाला, फिर जो नेक्स्ट चेन है हमारी उसमें से फिर 3 बार निकालेंगे और उसके बाद जो है इस धागे को सब में से निकालेंगे, इस धागे को इस चेन में से निकाल कर कंप्लीट करेंगे। 1 2 3, 3 की चेन लेंगे और जहां पर सेकंड चेन के अंदर हमने सेकंड वाला पफ बनाया वहां पर दोबारा से सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे और जो आगे वाली थर्ड हमारी चेन होगी वहां पर वापस सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे। 1 2 3, 3 की चेन लेंगे, फिर धागे को इसमें से 3 बार क्रॉस करेंगे और जो हमारी फोर्थ नंबर की चेन है उसके अंदर से फिर 3 बार निकालेंगे इस तरह से, और फिर इस धागे को सब में से निकालेंगे, इस धागे को इस चेन में से भी निकालेंगे। 1 2 3, 3 की चेन लेंगे और जो हमने फोर्थ चेन में देखिए सेकंड वाला पफ बनाया वहां पर दोबारा से सिंगल crochet से इसको इस तरह से कनेक्ट करेंगे। तो पूरे इसके अंदर जो है आपको इसी तरह से जो है बनाना है। तो यहाँ पर मैंने 12 चेन ली थी तो 6 पत्तियां बनेगी हमारी 2 चेन को यूज़ करते हुए। तो जितनी भी आपने चेन बनाई है उसी हिसाब से ये सबके अंदर 2-2 चेन को यूज़ करते हुए पफ बनाकर इसको कंप्लीट करें। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो flower है वो जो है 6 पत्तियों का देखिए इस तरह से बनकर कंप्लीट हो चुका है। और अब इसको इस तरह से 3D look देने के लिए जो है यहाँ पर हम इसकी ये आउटलाइन बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सेंटर में से जहाँ पर हम धागा देखिए इस तरह से कनेक्ट करते हैं, यहाँ नीचे की तरफ से जो है हम इसको अपने ब्लैक कलर को ऐड करेंगे। तो यहाँ चेन के अंदर से देखिए यहाँ सबसे पहले आपको जो भी कलर आप यूज़ कर रहे हैं इसके अंदर उसको ऐड करना है। 1 2 3 4, 4 की इस तरह से चेन लेंगे और पफ के बिल्कुल सेंटर में देखिए पफ के बिल्कुल सेंटर के अंदर जो है हम इस तरह से यहाँ पर ये आपको नज़र आ रहा होगा पफ, उसके बिल्कुल यहाँ बीच में हम इस तरह से सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे। 1 2 3 4, वापस इस तरह की 4 की चेन लेंगे और उसके बाद फिर नीचे की तरफ आपको लेना है, ऊपर की तरफ ना कनेक्ट करें, थोड़ा सा नीचे की तरफ हम इसको इस तरह से कनेक्ट करेंगे जिससे हमारी एक एक पत्ती क्लियर नजर आए। ये देखिए इस तरह से क्लियर नजर आए। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, थोड़ा नीचे से आपको जब भी आप कनेक्ट करेंगे तब भी, और जब आप इसको यहाँ पर वापस कनेक्ट करेंगे तब भी इसी तरह से जो है आपको लेना है। 1 2 3 4, फिर 4 की चेन लेंगे और जो हमारा नेक्स्ट पफ है उसके सेंटर में ऊपर की तरफ सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे। 1 2 3 4, 4 की चेन लेंगे और फिर थोड़ा नीचे की तरफ जाते हुए सिंगल crochet से कनेक्ट करेंगे। तो ये इस तरह से जो है इसकी आउटलाइन बनती हुई जाएगी, जिसकी वजह से ये flower बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो इसी तरह से जो है आपको पूरे flower में इसकी आउटलाइन बनाकर इसको कंप्लीट करना है। और इस flower के सेंटर में अब हमने ये जो पर्ल बनाकर लगाया है ये हम देखेंगे कि ये हमने कैसे बनाकर जो है कंप्लीट किया है। तो यहाँ पर जिस भी कलर को आप ऐड करना चाहते हैं उसके लिए आप सबसे पहले धागे को कनेक्ट करेंगे। 1 2 3। मैंने यहाँ पर 3 की चेन ली है। अगर आप बड़ा flower बना रहे हैं बड़े साइज़ में तो इसी चेन को आप 4 से 5 तक बना सकते हैं, क्योंकि जितनी लंबी चेन होगी उतना बड़ा जो है ये हमारा सेंटर का ये जो हमने पर्ल बनाया है ये बनकर कंप्लीट होगा। धागे को लेंगे और जो हमारी देखिए फर्स्ट चेन है यहाँ पर, उसके अंदर से धागे को कम से कम 7 से 8 बार निकालेंगे। अगर आपकी वूल मोटी है तो आप इसको कम भी कर सकते हैं और पतली है तो ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। तो 2 3 4 5 6 7 8, इस तरह से देखिए 8 बार निकाला। इस धागे को सब में से निकालेंगे, इस धागे को इस चेन में से निकाल कर कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर जो है ये हमारा सेंटर का ये पर्ल बनकर कंप्लीट हो जाता है। और जब आप इसको स्टार्ट करेंगे और एंड में ये थोड़ा सा धागा एक्स्ट्रा ज़रूर छोड़ें, क्योंकि इसको जो है हमें बीच में सेट करके इसको यहीं पर हम इन्हीं से जो है बांधेंगे। तो यहाँ पर देखिए सेंटर में हम इसको रखेंगे, एक साइड से एक धागा निकालेंगे और दूसरी साइड से हम दूसरा धागा निकालेंगे इस तरह से। तो ये सेंटर में हमारा इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। और उसके बाद जो है इन दोनों धागों को पीछे की तरफ से बांध देंगे। तो हमें अलग से स्टिच करने की ज़रूरत नहीं है। साइड में आप एक्स्ट्रा छोड़ेंगे धागा तो ये सेंटर में इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा और हमारा बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत सा जो है ये 3D flower बनकर कंप्लीट हो जाता है। मुझे उम्मीद है आपको जो है इस 3D flower की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। बहुत ही प्यारे और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इस तरह से मल्टी कलर में बनाकर आप इसको अपनी पसंद के हिसाब से जो है कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, एज अ decoration ड्रेसेस के अंदर या कहीं और भी जहां आपका मन हो। तो इस तरह से खूबसूरत flower बनाएं और इनको अपने कहीं पर भी जो है किसी भी चीज़ में इस्तेमाल करें, यूज़ करें। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियोज़ और डिज़ाइन जो है कैसे लगते हैं। और जिस जिसने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ और डिज़ाइन देखने के लिए। तो मिलेंगे आने वाली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा।